हेलो दोस्तों, ये मैंने थोड़ा सा बचा हुआ कपड़ा लिया है जो मेरे सूट के अंदर से थोड़ा सा पीस बच गया है। तो मैंने सोचा इसको बेकार में फेंकने से पहले हम एक सुंदर सी मज़बूत और गर्मियों के लिए स्पेशल बरा बना लेते हैं। तो इसको मैंने फेंका नहीं, तो इससे हम गाइस आज बरा बनाएँगे बहुत ही शानदार और बहुत ही खूबसूरत छत्तीस और अड़तीस इंच की। तो यहाँ से हमें क्या करना है, इस तरीके से गाइस मैंने एक साइड पे निशान लगा लिया है यहाँ पे सात इंच पे और दूसरी साइड पे मैंने लगाया है साढ़े पाँच इंच पे। तो यहाँ पे मैंने सात पे लगाया, दूसरी साइड साढ़े पाँच। आप गाइस इस निशान को हम इस निशान से थोड़ा सा राउंड शेप देते हुए यहाँ से हम इसको मिला लेंगे। यहाँ से मैंने इसको मिला लिया अच्छे से। अब दोस्तों हम इसकी अच्छे से कटिंग कर देंगे। यहाँ से देखो बिल्कुल ही ध्यान से हमें इसकी कटिंग करनी है। तो यहाँ से मैंने इसको काट भी लिया है। अब दोस्तों हमें क्या करना है, देखो इस तरीके से मैंने ये दो पीस तैयार कर लिए हैं। इसी तरीके से हमें बाकी छः पीस और भी तैयार करनी है। तो अब हम इसके ऊपर रखेंगे, ये हमारा डबल कपड़ा है, दो पीस है ये। इसके ऊपर हम ये पीस रखेंगे और इसके नाप का बिल्कुल सेम ये साइज़ है वो हम कट कर लेंगे। इसी तरीके से हमें बाकी के पीस इसके अंदर से देखो एक प्रिंट के ये चार पीस तैयार हो जाएँगे और दूसरे प्रिंट के जैसे ये कमीज़ का कपड़ा है उसमें से थोड़ा बच गया था और अब जो हम चार पीस और कट करेंगे वो हमारे जो मैंने प्लाजो सिला था उसके अंदर से थोड़ा बच गया, तो मैंने सोचा एक सुंदर सी बरा बना लेते हैं। तो ये मैंने चार पीस कट कर लिए। इसी तरीके से हमें चार पीस और भी कट करने हैं। तब तक हम देखो यहाँ से हमें दो इलास्टिक लेना है, ये पतले वाला इलास्टिक लिया है। यहाँ से मैंने इसकी लंबाई ली है तेरह इंच। अब यहाँ से हम इसको फोल्ड करेंगे तो ये दो पीस कट करेंगे। पहले हम इसको फोल्ड कर लेते हैं और यहाँ से हमें इसकी कटिंग करनी है। तो यहाँ से ये छब्बीस है, छब्बीस के अंदर से हम यहाँ से ये दो पीस निकाल लेंगे। जो गाइज हमारे ऊपर की पट्टी होती है वहाँ पे हम इसको अटैच करेंगे। अगर आप इसकी जगह पट्टी लगाना चाहते हो कपड़े की तो वो भी आप लगा सकते हो, बट गाइज मेरे पास इतना कपड़ा नहीं बचा था तो मैंने यहाँ पे इलास्टिक लिया है। अब नीचे का इलास्टिक लिया है मैंने, इसकी लंबाई लिया है मैंने यहाँ पे सत्ताईस इंच। इस तरीके से देखो नीचे वाला। अब ये मैंने आठ पीस है वो तैयार कर लिए हैं। देखो गाइस चार पीस मैंने कमीज़ के पीस के अंदर से थोड़ा कपड़ा बच गया था उसके अंदर से कट किए हैं और चार जो पीस मैंने तैयार किए हैं वो हमारे प्लाजो के अंदर से थोड़ा कपड़ा बच गया था तो उसके अंदर से मैंने निकाल लिए हैं। अब यहाँ से हमें इसको रखना है, कैसे हमें सिलाई करनी है वो भी मैं आपको बताऊंगी। इस तरीके से इस पीस के ऊपर हम इसको रखेंगे और यहाँ से हमें इस तरीके से गाइस सिलाई करनी है। देखो ऐसे हमें पीसेस को रखना है, सब पीस को ऐसे ही हमें एक एक कर कर और यहाँ से रखते जाएंगे और इसके ऊपर हमें सिलाई से इसको कवर करना है।
तो ये देखो, इसके अंदर हम जॉइंट कर लेंगे। तो यहाँ से देखो गाइस, मैंने सब पीसेस को किस तरीके से देखो सील कर तैयार किया है। यहाँ से मैंने दोनों पीसेस को जॉइंट कर लिए। देखो ये हमारे चार पीस हैं, दो एक में लगे और दो एक में लगे। तो इस तरीके से देखो ये चार हो गए और इसी तरीके से हमें चार एक साइज़ में और लगाने हैं। अब यहाँ से हम इसको पकड़ेंगे, यहाँ तक हम सिलाई करेंगे और बीच के अंदर जो हमने ये इलास्टिक पतली इलास्टिक कट की है उसको हम यहाँ पे रखेंगे और फिर हम गाइस इसके ऊपर सिलाई से इसको कवर करेंगे। तो यहाँ से दोस्तों मैंने इसके ऊपर रखते हुए इलास्टिक को रखते हुए और अंदर से मैंने इसको सील लिया है। देखो कितनी ही अच्छी और कितनी ही शानदार इसकी फिनिशिंग आई है। अब यहाँ से पकड़ते हुए हम इसके ऊपर और भी सिलाई से इसको कवर करेंगे ताकि ये सिलाई है इसकी अच्छी हो जाए और इसकी फिनिशिंग है वो अच्छी हो जाए। तो यहाँ से हम इसको सील कर यहाँ तक भी सिलाई लगाएंगे। तो ये देखो गाइज, मैंने इसके साइड के अंदर भी इसको मैंने सील लिया है और बीच के अंदर भी मैंने जैसे आपको सिलाई बताई थी वो भी मैंने सिलाई इसके अंदर देखो यहाँ से लगा ली, यहाँ से और बीच के अंदर। इसी तरीके से दोस्तों हमें दूसरा पीस है वो भी हमें सेम तरीके से तैयार करना है। तो गाइज़ ये देखो मैंने जो दूसरा पीस था वो भी मैंने इसी तरीके से इसको पूरा कंप्लीट कर लिया है। देखो कितना सुंदर लग रहा है दोनों पीस हमारे। तो अब हमें क्या करना है, बीच के अंदर से सीधा हमें जॉइंट कर कर दोस्तों सिलाई नहीं लगानी है, क्योंकि अगर हम सीधा रख के सिलाई लगाएंगे तो ये उखड़ जाएगी। यहाँ पे हम थोड़ा सा कपड़ा लेंगे और बीच के अंदर जैसे हमारे बरा के अंदर इलास्टिक आता है बीच में, सेम उसी तरीके से हम इसके ऊपर रखेंगे और यहाँ से हम सिलाई से इसको कवर करेंगे। देखो मैंने इसको सील लिया है, इतना सुंदर लग रहा है। अब दोस्तों नीचे की साइड हमें क्या करना है, इलास्टिक अटैच करना है। अगर दोस्तों आपके पास में ज़्यादा कपड़ा है तो आप इलास्टिक की जगह कपड़ा भी ले सकते हो, उसकी पट्टी भी लगा सकते हो, फिर उसके अंदर आप इलास्टिक डाल सकते हो। पर दोस्तों मेरे पास ज़्यादा कपड़ा नहीं था तो मैंने सोचा यहाँ पे इसके वाइट कलर का इलास्टिक लगा देते हैं। तो यहाँ से मैंने इसको लगा दिया है, बीच के अंदर से मैंने इसको नाप लिया था ताकि इसकी जो बीच के अंदर है वो सिलाई अच्छे से आए। अब हम इन पट्टियों को यहाँ पे सिलेंगे। थोड़ा सा इलास्टिक को दोस्तों हमें खींचते हुए सिलाई लगानी है ताकि इसकी जो थोड़ी थोड़ी सली हैं वो इसके अंदर पड़ जाए। अब हम दोनों साइड में दो दो इंच छोड़ेंगे और यहाँ पे हम पट्टी को, इलास्टिक वाली पतली पट्टी है उसको हम अटैच कर कर सिलाई करेंगे। तो गाइज़ यहाँ पे मैंने इसको सील दिया है पट्टी को। अब हम इसको फोल्ड करेंगे और यहाँ पे एक सिलाई लगाएंगे। दोनों पट्टी को सील लिया और यहाँ पे मैंने इसको सील लिया है। तो गाइज़ इसके साथ ही हमारी सुंदर सी मजबूत कंफर्टेबल और गर्मियों के लिए स्पेशल हमारी ये बरा बनकर तैयार हो गई है। तो गाइज़ आज की ये वीडियो आपको ज़रूर ही पसंद आएगी। अगर गाइज़ आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ हमें एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर कीजिएगा। आप हर तरीके के कपड़े से ऐसे बरा बना सकते हो। बाय दोस्तों, फिर मिलते हैं।